इनकी गल्टी नहीं है वैसे ये कोशिश करते हैं मगर इनके जो मालक है इनको देखो ऐसे कर रहे हैं देखो ऐसे कर रहे हैं सतर सतर दिन पहले कन्या कुमारी से हमने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की और अब हम महराश्ट्रा से मध्यप्रदेश में घुस रहे हैं यात्रा स्रीनगर तक जाएगे और स्रीनगर में हमारा जो तिरंगा जंड़ा है उसे वो यात्रा लहराएगे तक्रीवन 3500 किलोमेटर की यात्रा है 120 दिन 125 दिन लगने चाहिए पेदल यात्रा है बहुत सीखने को मिल रहा है युवाओं से बात्चीत हो रही है किसानों से मजदूरों से छोटे विया पारियों से जो स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाते हैं उनसे बात हो रही है बहुत प्यार दे रहे हैं बहुत महबबत दे रहे हैं सब जगे लाखों लोग आ रहे हैं ये टीवी वाले अतना दिखाते नहीं है मगर नदी सी है रोज साड़े पांच बज़े लोग आते हैं छे बज़े हम शुरू करते हैं नदी साड़े बज़े रात को यात्रा खत्म होती है अजीब सी बात है ठकान बिलकुल नहीं होती बिलकुल नहीं होती क्योंकि पूरी की पूरी शक्ति, जन्ता की शक्ति हमारी मदद कर रही है दुख इस बात का है कि ये यात्रा गुजराच से नहीं निकली बड़ी खुशी हो रही है मगर दुख भी लग रहा है युवाओं से बात करते हैं हजारों युवाओं से मैंने बातचीत की है हर पांच दियस मिनट कोई युवा आता है अपने सपने के बारे में मुझे बताता है कोई कहता है इंजिनियर बनना था सालों पढ़ाई की सपना देखा था कम्प्यूटर इंजिनियर बनेंगे आज मजदूरी कर रहे है कोई कहता है डॉक्टर बनना था शिक्षा के पैसे दिये किसी प्राइविट इंस्टिटूशन को लाखों रुपे दिये आज उबर की गाड़ी चलनी पढ़ रही है पीच्सा डिलेवर करना पढ़ रहा है किसान से बात करो सवाल पूछते हैं राहुल जी हमें बात समझ नहीं आती हिंदुस्तान के तीन चार अरब पती लाखों करोड रुपे करजा लेते हैं और फिर हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का करजा माफ हो जाता है हमने क्या गलती की हम पचास हजार रुपे का करजा लेते हैं एक लाख रुपे का करजा लेते हैं हमारा करजा कर्भी माफ कि नी होता उन्हें जब वो करजा वापस नहीं देते तो उसे वो सरकार नौन परफॉर्मिंग एसेट कहती है उनके खिलाब कोई कारवाई नहीं होती मगर जब किसान 50,000 रुपए का अरजाग लेता है वापस नहीं देता है उसे नौन परफॉर्मिंग एसेट नहीं कहला जाता है ये सवाल किसान पूछ रहे है प्रधान मंत्री बीमा योजना में पैसा डालते है तुफान आता है, बारिश होती है खिट बरबाद हो जाता है एक रुपिया नहीं मिलता फोन लगाते रहते हैं नंबर से कोई जवाब नहीं देता मेल भेजते रहते हैं इंटरनेट पे मेल भेजते रहते हैं कोई जवाब नहीं मिलता ये सब सुनकर काफी दुख होता है यहाँ पे मौरबी की ट्राजडी हुई उस समय पत्रकारों ने पूछा मुझसे इसके बारे में आप क्या सोचते हो और मैंने बोला देखिए 150 लोग लोगों की मृत्य हुई है ये राजनेतिक बुद्दा नहीं है इस पे में बोलूँगा ने मगर सवाल उठता है आज उठता है जिन्हों ने ये काम किया उनके खिलाफ कोई भी कारवाई ने कोई F.I.R. ने बी-जे-पी के साथ उनका अच्छा रिस्ता है तो उनका कुछ नहीं होगा क्या चोकीदारों को पकड़ लिया अंदर कर दिया मगर जो सच्चे लोगों है जो जिमेदार है उनके खिलाफ कुछ नहीं और ये गुजरात जवापका प्रदेश है स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री का ये सेंटर है ये आपकी रीड के हड़ी है ये जो छोटी कंपनीज हैं मिडल साइज कंपनीज हैं और आपके लोग सिरफ गुजरात में नहीं चलाते हैं पूरे हिंदुस्तान में आप लोग इनको चलाते हों यही तो देश को रोजगार देती हैं ये जो अरब पती हैं दो तीन ये रोजगार नहीं देते हैं जो छोटे बिजनसेज हैं मिडर साइज बिजनसेज हैं वो रोजगार देते थे क्या हुआ सरकार ने नोट बंदी की आप से कहा था काला धन मिटा देंगे काला धन नहीं मिटा मगर सारे के सारे स्मॉल और मीडियम बिजनसेज बंद हो गए फिर गल्ट जी एस्टी लागू की पांच अलग अलग टैक्स हर महीने फॉर्म भरो जो बचे थे वो भी खत्म हो गए रास्ता साफ करना था अरब पतियों के लिए रास्ता साफ करना था कॉरोना के समय भी वो ही किया मुझे याद है हिंदुस्तान के मजदूर किसी ने किसी पत्रकार ने मुझे पूछा कि आप दो हजार किलोमेटर चले हो मैंने उससे कहा देखिए ये कोई बड़ी बात नहीं है हिंदुस्तान का हर मजदूर ये दो हजार किलोमेटर चला था भूका चला था तो ये कोई बड़ी बात नहीं है मगर जब उस मजदूर को सरकार की जरूरत थे हिंदुस्तान की सरकार ने गुजराट की सरकार ने उनकी मदद नहीं की और जब वो मजदूर सड़क पे गिर रहे थे मर रहे थे उसी समय पीजेपी की सरकार ने हिंदुस्तान के सबसे अमीर अरबपतियों का लाखों करोर रुपे करजा माफ किया जो स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाते थे वो चिला रहे थे हम बरबात हो गए नोट बंदी हुई गलत जी एस्टी लाग हुई उसके बाद कोविट आया मदद नहीं की सपोर्ट नहीं दी यह पॉलिसिया नहीं है यह नोट बंदी यह जी एस्टी कोविट में जो इनोंने किया यह पॉलिसिया नहीं है यह किसानों के खिलाफ मजदूरों के खिलाफ छोटे वियापारियों के खिलाफ स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वालों के खिलाफ यह हतियान है इनको खतम करने के हतियान है और जो हिंदुस्तान के दो तीन बड़े अरब पती हैं जानते हो उनके लिए रास्ता साफ करने के हत्यार वो कोई भी बिजनस चलाना चाहें चला सकते हैं जो भी करना चाहते हैं टेलेकॉम बिजनस करना है तो टेलेकॉम में घुज जाएंगे एरपॉर्ट में घुज जाएंगे पॉट्स में घुश जाएंगे infrastructure खेती जो भी ये करना चाहते है grocery stores जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं जो भी सपना देखना चाहते हैं इस देख सकते हैं मगर अगर हिंदुस्तान का युवा सपना देखना चाहता है engineer बनना चाहता है तो पहले आप private institution ने जाई है लाखोन उपे दीजिए नहिंगाई सही है और उसके बाद engineer मत बने है मजदूरी कीजिए आज इस देश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता 45 साल में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है गुजरात में बाकी हिंदुस्तान में पहले जो गरीब लोग हुआ करते थे पब्लिक सेक्टर में उनको नौकरी मिल जाती थी आज पूरा का पूरा पब्लिक सेक्टर प्राइबेटाइज हो रहा है रेलवेज को प्राइबेटाइज कर रहा है और किसको दिया जा रहा है उन्हें दो तीन खुदियोग पतियों यह आपकी पूंजी है यह आपका धन है पब्लिक सेक्टर में आपको रोजगार नहीं मिल सकता सरकार में लाखो पुजिशन खाली है तो आप एक तरफ बेरोजगारी तो सहते हो दूसरी तरफ महंगाई यूपीए के समय पेट्रोल साट रुपे का होता था आज सो रुपे से जादा का है ग्यास सिलिंडर चार सो रुपे का था आज कितने का है ग्यारा सो रुपे का है दो हिंदुस्तान बन रहे हैं एक अरब पतियों का वो जो भी सपना देखना चाहते हैं देख सकते हैं और दूसरा हिंदुस्तान की गरीब जनता का किसानों का मजदूरों का छोटे वियाप्रारियों का हमें दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए हमें एक हिंदुस्तान चाहिए न्याए का हिंदुस्तान चाहिए और भारत जोड़ो हम जो शुरू किया है उसके पीछे सोच आपकी है गुजरात की है महात्मा गांदी जी की है यह हमारी यह नई चीज नहीं कर रहे हैं हम रास्ता हमें गुजुराच में दिखाया था महत्मा गांधी जी ने दिखाया था सदार पटेल जी ने दिखाया था आप से ही सीख के हम यह तपस्या कर रहे हैं जनता की आवाज सुन रहे हैं साथ-ाठ घंटे हम चलते हैं, हम कुछ बोलते नहीं है, किसानों की बात सुनते हैं, युवाओं की बात सुनते हैं, गले लगते हैं उनसे, मजदूनों से, और साथ-ाठ घंटे चलने के बाद, कभी दस-ग्यारा घंटे हो जाते हैं, हम पंदरा मिनट अपनी बात रखते हैं, शाम का समय है आप दूर दूर से आए हैं मैं दिल से आपका धन्यवाद करता हूँ आपने इतना प्यार दिया इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी इसके लिए आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार दूर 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 से आपका धन्यवाद